मा काल का माई के आशिर्वाद प्राहनुत आज मैं आप सब के बीच आशिर्वाद लेने आया हूँ और मुझे बहुत ही हर्ष हो रहा है मेरे लिए गौरव का विश्य है कि आज इस जन आशिर्वाद यात्रा के प्रारंब होने के समय पर हमारे बीच में केंद्र सरकार के हमरे रक्षा मंत्री बार्तिय जिन्ता पायटी के पूर्व अध्यक्ष आधनी अठा को राजना सिंजी हमें आशिर्वाद देने के लिए आये मैं उनका अपनी ओर से हर्याणा सरकार की ओर से हर्याणा की भाय क्रोड जन्ता की ओर से अभिनन्नर करता हूं स्वागर करता हूं हमारे बीच में इस बार के अपने विदहन सबा का जो चुनाव आ रहा है उसके प्रभारी बनके आधनी श्री नरेंदर सेंजी तोमर जो केंदर सरकार में क्रिशी मंत्री ग्रामनी विकास मंत्री है और सायोगी के नाते आधनी श्री भुपेंदर सेंजी जो क्रिशी मंत्री उत्रप्रदेश है ऐसे उनका भी मैं स्वागत करता हूँ हमारे वरेश्ट पार्टी का लगातार माखशन कर रहे हरियाना के प्रभारी राष्टिय महमंत्री राजय सभासांसर डॉक्टर अनिल जेहन जी उपी आज हमें इस अवसर पर शुब कावना देने के लिए आये हैं हमारी प्रदेश की पूरी टीव प्रदेश की हमारे अध्यक्ष अन्य सभी बदादिकारी हमारे केंदर में इस प्रदेश से जो नेता केंदर के मंत्री और इसी क्षेतर से सांसर श्री रतनलाल जी के नारिया हमारे केंदर में मंत्री श्री कृष्णपाल जी गुर्जर अन परेज के हमारे मंतरी पूरा मंतरी बंडल श्री राम्विला जी शर्मा अन्य सभी मंतरी गण। हमारी यहां की विधायक बहन लग्तिका शर्मा और उनके साथ सभी हमारे अन्य विधायक गण। बोड़ों के कारप्रशन के सभी हमारे चेर्मेन बंदू, पार्टी के सभी पदादिकारी, कारखता बंदू गण, आज हो पस्तित बुजुर्गों, नौजवान साथ ही हो, बड़ी संक्या में आशिर्वाद देने के लिए माताओं बहनों, पत्रकार वे छायकर मित्रों, हम लोगोंने दोजार चौदा में आपके आशिर्वाद से ही सरकार बनाई थी, पहली बार भार्टी जिनता पार्टी को बहुमत दे करके आप लोगोंने आशिर्वाद दिया था, पांच साल पहले जो हमने संकल्प किये थे, जो गोशनाय की थी, एक पारदर्शी सरकार, एक पारदर्शी सरकार, ब्रस्टाचार को जडबूल से नष्ट करके, मानव जिवन को कैसे सुकhी बनाया जाए, अपने परदेश की गरीब जनता को, कैसे उसकी समस्याओं में से बाहर नकाला जाए, जीवन शेलि को कैसे सुलब बनाया जाए, विकास के काम कैसे आगे बढ़ाया जाए, यह सब का भाइव बैनों हमने किये हमने अपनी सरकार बदलने के बाद पिछली सरकारों का जो काम काज करने का तरीका था वो सब बदला कामकाई करने का तरीका हमने बदला लेकिन बदलने के बाद उसको पचाने में बहुत लोगों को तकलीफ भी होई लेकिन जिन लोगों को उसकी सुईधा का लाब मिला उन लोगों ने भुरी भुरी परशेंशा भी की पिछली सरकारों का कोई एम होता था अलग से हम सब जानते हैं उनका क्या एम होता था और उस एम को प्राप्ट करने के लिए विभिन पर करके गेम वो खेलते थे उनके एम और गेम अलग थे हमारे एम और गेम भाईयो बहनो अलग है उनके एम गेम में राजसत्ता को भोगना उनके हेम में राजसत्ता को भोगना और भोग करके मैं मेरा घर मेरा परिवार ये कैसे साधन संपन हो कैसे उसके धन के अंबार भरें और उसके लिए चाया ब्रस्टाचार करना पड़े चाहे दलाली करने पड़े कोई भी तरीका करने के लिए उसब गेम खेलते थे हमारा एम हमको भी अपने परिवार को सुखी करना है यहां तक तो एक हो सकता है लेकन अंतर ये है उनका परिवार उनके बेटे, उनके बेटियां उनके रिष्टेदार, उनके चार दिवारी के अंदर रहने वाले रिष्टदार वो उनका परिवार लेकन भाईो बेनो भारते इंता पार्टी ने जो संस्कार हमको दिया है हमारा भी परिवार है लेकन हमारा परिवार हरिणा की धाई करोड जनता है इस ध़्रोड जनता के लिए करना है हम सत्ता को भोगने के लिए नहीं आये हम सत्ता को सेवा का माध्यम ये बनाने के लिए आये सेवा हमारा धर्म है सिवा हमारा धर्म रहेगा यह हमारा संकल्प है भाई बैनों पांच साले में जो किया प्रयाप्त किया है कम नहीं किया जो गोशना कित उसे ज्यादा किया है लेकिन करना शेश बहुत है हम लोगों ने जो अभी तक पहले किया है उसका प्रसाद जनता हमको दे रही है लगातार एक के बाद एक जीत हमको मिली है चाहे वो फृदाबाद गुरुगराम का नगर निगम का चुनाओ हो चाहे जिला परिशद पंचायते नगर परिशद नगर पालिका इनके चुनाओ ह हो चाहे जीन का चुनाओ हो और चाहे इस देश का पर्चम फहराने के लिए हमारे केंदर सरकार श्री नहेंदर मोदी जी की नेत्रतों में जिस प्रकार का एक वश्याइश जनता के सामने रखा लोग सभा की भी दस की दस सीटे बातरिंता पालिकी जोली में इस जनता ने ड डाली बड़े बहुमत से डाली हमारा केंदरी नेत्रतों पधार मंत्री श्री नेंदर मोदी जी चाहे हमारे रक्षा मंत्री श्री राजना सिंग जी चाहे हमरे गुरह मंत्री श्री अमिद्शा जी एक से एक बढ़कर के इस देश की एक ताखंड़ता के लिए इस देश की पुलवामा के घटना के बाद आतताई देश पाकिस्तान को सबक्स खाने की बाद हो और चाहे कश्मीर के अंदर इस देश की अखंडता को बाधा रहने वाली आने वाली 370 का अनुछेद हो उसको खतम करके जो इस जनता के अंदर एक संदेश दिया है भाईो बैनो यह इतिहा है इतिहास बन गया इसको कोई भूलेगा नहीं है हम लोगों ने हम लोगों ने विकास के काम बहुत किये हैं चाहे वो केंदर सरकार के काम हो चाहे हर्यणा सरकार के काम हो आज जनता में एक मैसेश अंदेश गया है कि इस पांच साल के अंदर जितने काम हुए चाहे हमारे विधान सभा परस्थानी अस्तर के हों जिलास्तर पर हों पुरे प्रदेश के हों इन विकास के कामों में पांच साल के बाद आज सब कह सकते कि जितना विकास आज हुआ है चाहे हमारे ग्राम पंचायतों के माध्यम से चाहे नगर पाली काओं के माध्यम से इतना काम पहले कभी नहीं हुआ है अगर हम काल का विधानसभा की बात करें तो यहां पर मैं बता रहा हूँ कि आपको तो यानि इन पांच सालों के अंदर हिसाब लगा है हमारी लतिका बहन हिसाब लगा के बताती हैं हमको कभी-कभी 800 क्रोड रुपे से ज्यादा काम इस विदानसवा में हुए 800 क्रोड रुपे कोई जमाना कभी नहीं वाता है मोरनी जैसे इलाके में गाओं में पानी नहीं था पहाड़ी खेतर के अंदर 120 गाओं के अंदर हमने वहाँ पानी पहुचाया है सड़कों का जाल हमने बिचाया है यहां से बद्दी तक का रास्ता कितना कठिन था उस रास्ते को वहाँ पर आरोबी रेलेवे फाटक से निजात पाने के लिए आरोबी वह भी बनाया जा रहा है पिंजोर का बाइपास नितन गडगरी जी आकर के स्वेम इसका शलानास करके गए थे और वो लगबग कंप्लीशन की और आगे बढ़ रहा है हमने हम्ने हम्टी का बहुत बड़ा नुकसान पिछली सरकारों हम्टी का किया है बहुत बड़े घबले ऐसे हो रहे हैं जिसकी जान चल रही है लेकिन उस हम्टी की जगाँ पर पहले तो सो एकड़ में एपल की मंडी क्योंकि हिमाचल का ये रास्ता है एपल की मंडी का एक शिलानास मां करके और उसको हमने प्रार्म करने के संकल्प लिया है इसी प्रकार से कोई ना कोई इंडस्ट्री आए जो बाकी जमीन है चम्टी की है महाँ कोई ना कोई एक इंडस्ट्रियल यूनेट ये अगली योजना के अंदर निश्य रूप से लेके आएंगे ताके यहां के नौजवानों को रुजगार मिले कि आपने काम की ये लेकिन आज अबसर है आज अबसर है कि पाँच साल में जो किया वह बताने में तो बहुत समय लगेगा लेकिन आखिरत जो काम आगे बढ़ाने हैं इसके लिए लोक तंत्र में जो लाइसंस होता उसको रिन्यू कराना होता पांच साल के बाद पांच साल समाप्त हुए भारती जिंता पार्टी की सरकार इसकी पुनर स्थापना हो तो ये जो आने वाला पर्व है लोकतंत्र का अक्तूबर के अंदर चुना होंगे उसके लिए आप लोगों से आशीरवाद लेने का काम ये भायों मैंनों आज मैं करने आया हूँ अपने को लगता है यदि अपने को लगता है कि पिछले पांच साल में कुछ अलग हर्याना में हुआ है और आगे एक नया हर्याना बढ़ाने के लिए पार्टी जिंता पार्टी की जो सरकार बनेगी उसके अंदर जिंता का भला होगा तो मैं मानके चलता हूँ का निश्यूर की नेत्रत्व पांच अधिनी श्रीय राजना सिंग्जी only n बड़े भाई हैं मेरा से आयू में बढ़े हैं onto me रऊक्रश रहे हैं इनके नेत्रत्व में हमने बहुत काम किया है तो मैं आशिरवाद लेने के लिए आपको पास आया हूँ मैं विश्वास करता हूं अब it शुरुआ देंगे और ये बीज दिन के यात्रा ये निशित रूप से एक सवल यात्रा के रूप से आगे बढ़े हम अपना एम जन सिवा का एम उसको पूरा करें मैं आप से भारत माता की इससे पहले के जिन करें माता की लाइड़ा ये जिन किया एम जचाओ से एकुद में आप से एक समय करूए़ाप हम ईंज करें प्रूप से एक से एक समय करें आप से एक समय किरिक।